माघ पूर्णिमा को हिंदू में एक महत्वपूर्ण और शुभ दिन माना जाता है। धार्मिक ग्रंथों में माघ मास में किए जाने वाले पवित्र स्नान और तपस्या की महिमा का वर्णन है। मान्यता है कि माघ मास का हर एक दिन दान पुण्य के लिए विशेष होता है। माघ पूर्णिमा, जिसे माघी पूर्णिमा के नाम से भी जाना जाता है, माघ महीने का अंतिम और सबसे महत्वपूर्ण दिन है। लोग माघी पूर्णिमा पर गंगा, यमुना और सरस्वती नदी के संगम, प्रयाग में पवित्र स्नान, दान, गाय और गृह दान जैसे कुछ अनुष्ठान करते हैं। माघ के दौरान लोग पूरे महीने सुबह गंगा या यमुना में स्नान करते हैं। माघी पूर्णिमा के दिन सूर्योदय से पहले किसी पवित्र नदी में स्नान करना चाहिए। स्नान के बाद सूर्य मंत्र का जाप करते हुए सूर्य देव को अर्घ्य दें। स्नान करने के बाद व्रत का संकल्प लेकर भगवान कृष्ण की पूजा करनी चाहिए। गरीबों, जरूरतमंदों और ब्राह्मणों को भोजन कराना चाहिए और दान देना चाहिए। तिल और काले तिल का दान विशेष रूप से करना चाहिए। माघ मास में काले तिल से हवन करना चाहिए और काले तिल से पितरों का तर्पण करना चाहिए। गायत्री मंत्र या ओम नमो नारायण मंत्र का लगातार 108 बार जप करना चाहिए। माघ पूर्णिमा का दिन ज्योतिष में जितना महत्वपूर्ण है उतना ही धार्मिक दृष्टि से भी। पौराणिक कथाओं के अनुसार इस दिन चंद्रमा कर्क राशि में प्रवेश करता है, इसलिए यह माना जाता है कि माघ पूर्णिमा पर पवित्र स्नान करने से सूर्य और चंद्रमा से जुड़े सभी कष्ट दूर हो जाते हैं। माघ मास वैज्ञानिक दृष्टि से भी सहायक है। माना जाता है कि यह महीना बदलते मौसम के साथ तालमेल बिठाने में मदद करता है। फलस्वरूप माघी पूर्णिमा को स्नान करने से शरीर को बल और शक्ति प्राप्त होती है। इसके अलावा माघ पूर्णिमा गंगा स्नान पूर्णिमा के दिन यदि पुष्य नक्षत्र हो तो वह दिन और भी शुभ हो जाता है। हर माह के अंत में आने वाली पूर्णिमा का हिंदू धर्म में विशेष महत्व है। कहते हैं कि पूर्णिमा तिथि देवताओं की तिथि होती है। माघ माह में आने वाली पूर्णिमा को माघी पूर्णिमा के नाम से जाना जाता है। इसका विशेष महत्व होता है। इस बार माघ पूर्णिमा 5 फरवरी के दिन पड़ रही है। धार्मिक मान्यता है कि इस पूरे माह में देवी देवता मनुष्य रूप में धरती पर मौजूद रहते हैं। माघ पूर्णिमा के दिन गंगा स्नान, दान, पुण्य आदि का विशेष महत्व है। ऐसा माना जाता है कि इस दिन श्री हरि भगवान विष्णु गंगा नदी में विद्यमान होते हैं, इसलिए माघ पूर्णिमा के दिन गंगा स्नान को मोक्षदायी माना गया है। पूर्णिमा के व्रत को शास्त्रों में श्रेष्ठ व्रत माना गया है। इस दिन पूजन के दौरान व्रत कथा करने से भगवान श्री हरि की कृपा प्राप्त होते हैं।